So guys, क्या आपको पता है जो tennis racket के strings होती हैं, वो बनी होती हैं, nylon या फिर polyester की, nylon जो होती है वो best suitable होती है for beginner and intermediate level की, जब की जो advanced level के player होती है उनके लिए polyester जादा better रहती है, पर guys क्या आपको यह पता है कि पहले के जमाने में shift का जो intestine होता था, वो use होता था, यह इन strings बनाने के अगर इस वीडियो से कुछ नया सीखने को मिला हो तो लाइक इस वीडियो और सब्सक्राइब तो मैं चैनल थैंक यू